नमस्ते, सदा वत्सले मातृभूमि, जय हिंद दोस्तों। रशिया ने अपने अत्याधुनिक लड़ाकू विमान MiG-35 को भारत को ऑफर किया है। रूस की सरकारी यूनाइटेड एयरक्राफ्ट कॉर्पोरेशन ने कहा कि अगर भारत ये विमान खरीदता है तो हम 60% ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी पर भी सहमत हैं। इतना ही नहीं, कंपनी ने MiG-35 विमानों को मेक इन इंडिया के तहत भारत में बनाने का प्रस्ताव पेश किया है। यूनाइटेड एयरक्राफ्ट कॉर्पोरेशन के प्रमुख ने बताया कि MiG-35 के अलावा भारत के साथ कई दूसरे लड़ाकू विमानों की खरीद और अपग्रेडेशन को लेकर बातचीत जारी है, जिसमें कि सुखोई 30 MKI के फ्लीट का अपग्रेडेशन और 12 सुखोई 30 MKI की खरीद भी शामिल है। बात करते हैं रशिया के MiG-35 की। दरअसल रूस ने MiG-35 लड़ाकू विमान को भारतीय वायुसेना के MRFA tender में पेश किया है। MRFA के तहत आपको मालूम ही है कि भारत मीडियम रेंज के 114 लड़ाकू विमानों को खरीदना चाहता है। इसके लिए Saab, Irkut corporation, Boeing, Lockheed Martin और डेसॉल्ट एविएशन ने अपने अपने लड़ाकू विमान पेश किए। जिन विमानों में सबसे ज्यादा टक्कर है उनमें MiG-35 के अलावा Sukhoi Su-35, F-15EX, Rafale, F-21, Saab Gripen और यूरोफाइटर टाइफून शामिल है। दोस्तों, MiG-35 जो कि रूस का मल्टी रोल फाइटर जेट है, इस लड़ाकू विमान की टॉप स्पीड 2100 किलोमीटर प्रति घंटा है। MiG-35 की लंबाई 17 मीटर और वजन 11,000 किलोग्राम है। यह विमान 2000 किलोमीटर की रेंज में उड़ान भर सकता है। इस विमान को यूनाइटेड एयरक्राफ्ट कॉर्पोरेशन के एक डिवीजन मिकॉइन ने डिजाइन किया है। MiG-35 को 4++ जनरेशन का फाइटर जेट कहा जाता है, जिसमें कि MiG-29M/M2 और MiG-29K/KUV लड़ाकू विमानों को उन्नत करके इसे तैयार किया गया है। रशिया के अनुसार MiG-29KR का ये एक अपग्रेडेड वेरिएंट है। इसे सिर्फ मार्केटिंग के लिए मिकोयन MiG-35 नाम दिया गया है। इसका पहला प्रोटोटाइप MiG-29M2 का एक मॉडल डेमोस्ट्रेटर था, जिसे स्थायी रूप से MiG-35 का नाम दिया गया था। बाद में एक दूसरा प्रोटोटाइप अलग मॉडल और अलग उपकरणों के साथ पेश किया गया, उसे ही MiG-35 का बेस वेरिएंट माना गया। मिकोयन ने पहली बार आधिकारिक तौर पर 2017 में मॉस्को एयर शो के दौरान अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर MiG-35 को प्रस्तुत किया था। इस सीरीज के पहले दो एयरक्राफ्ट 2019 में भी एंटर कर चुके हैं। इस लड़ाकू विमान के सिंगल सीट वेरिएंट को MiG-35S और डबल सीट वाले वेरिएंट को MiG-35UB कहा जाता है। दोस्तों, MiG-35 में MiG-29 के शुरुआती वेरिएंट्स की तुलना में एवियोनिक्स और हथियार प्रणालियों में काफी सुधार किया गया है। इसमें सटीक निशाना लगाने वाली क्षमता और विशेष रूप से डिजाइन किए गए ऑप्टिकल लोकेटर सिस्टम लगाए गए हैं। इसका इस्तेमाल जमीन पर मौजूद दुश्मन के इंटरसेप्टर्स रडार से बचने के लिए किया जाता है। इस क्षमता की वजह से MiG-35 अकेले ही अपने दम पर मल्टी रोल मिशन को अंजाम दे सकता है। अभी तक दुश्मन के क्षेत्र में कार्रवाई के लिए कई तरीके के लड़ाकू विमानों का पैकेज बनाया जाता है, जिसमें air superiority fighter, fighter bomber, interceptor, all weather fighter, reconnaissance fighter शामिल होते हैं।
वर्तमान में सीरियल प्रोडक्शन में शामिल MiG-35 लड़ाकू विमान PESA radar का इस्तेमाल करता है। हालांकि इसमें ISR radar का विकल्प भी मौजूद है। रियल प्रोडक्शन एयरक्राफ्ट में पहले की योजना के अनुसार थ्रस्ट वेक्टिंग नोजल नहीं दिया गया। 2017 में मिकोयन ने रूसी सरकार के सामने MiG-35 को प्रस्तुत किया। इसके बाद MiG-35 को इसके संभावित खरीदार देशों के लिए बड़ी फायदेमंद डील बताकर पेश किया गया। MiG-35 के सबसे महत्वपूर्ण अपग्रेडेशंस में एक पूरी तरीके से नई fly by wire flight control system, अत्यधिक उन्नत कॉकपिट, अपग्रेडेड एवियोनिक्स और हवा से जमीन पर निशाना लगाने वाले हथियारों के लिए integrated precision guided targeting capability शामिल है। MiG-35 एक रूसी नॉन रिमूवेबल NPK SPP OLS के electro optical targeting and surveillance system pod से लैस है। इसे सीधे फ्यूजलाज के नीचे एयरक्राफ्ट के स्टारबोर्ड के दाहिने पर लगाया गया और ये पहले के रूसी विमानों की तुलना में MiG-35 को स्पेशल ऑपरेशनल ऑटोनॉमी प्रदान करता है। MiG-35 में दो फेडेक RD-33M के टर्बोफैन इंजन लगे हुए हैं। RD-33M के पुराने पड़ चुके किलमोव RD-33 turbofan engine का एक अपग्रेड वेरिएंट है। किलमोव RD-33 turbofan engine को MiG-29K और MiG-29 KUB में पावर देने के लिए बनाया गया था। ये बेसलाइन मॉडल की तुलना में 7% ज़्यादा ताकतवर है, क्योंकि इसमें कूल ब्लेड्स में मॉडर्न मटेरियल का उपयोग किया गया है। ये इंजन 9000 किलोग्राम फोर्स का थ्रस्ट प्रदान करता है। नया इंजन पूरी तरीके से धुएं से रहित है और इसमें ऐसा सिस्टम लगा है जो इंफ्रारेड और ऑप्टिकल विजिबिलिटी को कम करते हैं। इससे गर्मी पहचानने वाली मिसाइलें चकमा खा जाती हैं। बता दें कि रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने 2017 में कहा था कि MiG-35 भविष्य में नए तरीके के लेजर हथियार का इस्तेमाल कर सकता है। MiG-35 को KS-36 Grom 1 cruise missile को लॉन्च करने में सक्षम बनाया गया है। इससे इसे लंबी दूरी की स्ट्राइक क्षमता मिलती है जो MiG-29 के पास नहीं है। इसके अलावा ये लड़ाकू विमान कई अन्य भारी भरकम मिसाइलों को ले जा सकता है। हालांकि दोस्तों अभी तक भारत रूस के फाइटर जेट्स का इस्तेमाल ज़्यादा करता है, खास करके सुखोई 30 MKI को आप ले लो। चीज़ें बहुत सारी हैं, लेकिन अब रशिया के जो फाइटर जेट्स हैं वो उतने ज़्यादा दमदार नहीं रह गए जितने कि अब अन्य देशों के द्वारा फाइटर जेट्स बनाए जा रहे हैं। खास करके आप राफेल को ले लो, इसके अलावा आप F-15EX को ले लो, यूरोफाइटर टाइफून ले लो। इसीलिए रशिया इस वक्त फाइटर जेट्स की इस होड़ में पीछे होता हुआ नजर आ रहा है। हालांकि उसने Su-57 भी बना रखा है, लेकिन कोई उसकी प्रामाणिकता नहीं है। यही वजह है कि रशिया अब अपने एयर डिफेंस सिस्टम को मजबूत करता है और एयर डिफेंस में तो रशिया का कोई तोड़ नहीं है। S-400, S-500 जैसी जो एयर डिफेंस सिस्टम है वो अच्छे से अच्छे फाइटर जेट को मार गिराने में सक्षम है, चाहे वो स्टेल्थ हो चाहे नॉन स्टेल्थ हो, किसी भी तरीके का हो, चाहे इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक्स मिसाइल्स हो, तो उसमें S-500 जैसे एयर डिफेंस सिस्टम तबाह कर सकते हैं। चीज़ें बहुत सारी हैं। फिलहाल दोस्तों भारत को MiG-35 के बारे में तो नहीं सोचना चाहिए। आपको क्या लगता है comment सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं।